नमस्कार दोस्तों, भगवान आप सभी का भला करे और आपकी सारी इच्छाएँ एवं मनोकामनाएँ पूरी हों। दोस्तों, आज इस हाथ का विश्लेषण कर आप सभी के सामने व्यक्त करूँगा, जिसमें सर्वप्रथम यहाँ फिंगर के एनालिसिस के बाद इस पूरे पाम का एनालाइज करते व्यक्त करूँगा और इनके जो प्रश्न है शेयर मार्केट से रिलेटेड उसके विषय में भी महत्वपूर्ण जानकारी दूँगा। तो सर्वप्रथम आते हैं फिंगर की लेंथ के विषय में। तो पाम के कंपेरिजन में फिंगर की लेंथ यहाँ पर नॉर्मल है, ना ज़्यादा लॉन्ग है ना ज़्यादा शॉर्ट है, तो कहीं ना कहीं हड़बड़ी व जल्दबाजी इनके अंदर रहने वाली रहेगी। फटाफट डिसीजन मेकिंग और फटाफट उस डिसीजन को इम्प्लीमेंट ज़्यादातर ऐसे लोग करते हुए देखने को मिलते हैं। और जो गैप भी मेंटेन यहाँ पर हो रहा है फिंगर के बीच में, ये एक प्रकार के इंडिपेंडेंट नेचर अप्रोच को यहाँ पर इंडिकेट करता है। साथ ही साथ खर्चों पर ऐसे लोगों का ज़्यादा नियंत्रण नहीं रहता। और यहाँ पर चर्चा करें फिंगर तो जहाँ तक चर्चा करें लिटिल फिंगर की लेंथ के विषय में, तो यहाँ पर ये थोड़ी सी शॉर्ट है, तो कहीं ना कहीं कम्युनिकेशन स्किल में थोड़ी प्रॉब्लम आपको फेस करनी पड़ सकती है। मार्केटिंग स्किल में भी थोड़ी प्रॉब्लम रहती है। उस प्रकार का एक एनालिटिकल पर्सनैलिटी या प्रेजेंटेशन या रूल्स रेगुलेशन डिसिप्लिन उस प्रकार का मेंटेन थोड़ा नहीं हो पाता। अदरवाइज देखा जाए तो थर्ड फिंगर की लेंथ यहाँ ज़्यादा है, तो रिस्क लेने में बिल्कुल भी नहीं घबराएंगे आप, बहुत ज़्यादा लाइफ में रिस्क लेंगे और ये रिस्क ही रीज़न होता है व्यक्ति के सक्सेसफुल साबित होने का। तो एट द लास्ट आप सक्सेसफुल ही साबित होने वाले यहाँ पर रहेंगे। फिंगर के ऊपर सीधी खड़ी रेखा बेहद शुभ है, क्योंकि ये फ्रेंडली नेचर मिलनसार स्वभाव को बताती है। अगर ये तिल है तो ये तिल सही नहीं होता है, क्योंकि कंसल्टेंसी के माध्यम से या जुए सट्टे या इन सब के माध्यम से, यानी ऐसा कोई भी सोर्स जिसमें अचानक से धन प्राप्ति का योग बने या like share market, mutual fund, bond, इन सब में भी व्यक्ति को लो तो गुरु के नेगेटिव इम्पैक्ट के कारण ये जो चीज़ें हैं देखने को मिलती है। अदरवाइज देखा जाए तो सीधी खड़ी रेखा बहुत फ्रेंडली नेचर, मिलनसार स्वभाव और हर माहौल में हर परिस्थिति में अपने आप को ढाल लेना, इन सब की योगों को बताता है। और अंगूठे के क्षेत्र की चर्चा करें तो अच्छा अंगूठा जो है पीछे बैंड यानी फ्लेक्सिबल है, तो फ्लेक्सिबल नेचर आपका रहेगा। हर माहौल में हर परिस्थिति जो देखने को मिला फिंगर के ऊपर सीधी खड़ी रेखा में, वही यहाँ पर इंडिकेट होता है। लेकिन इसमें एक एडिशनल बात यह है कि डिसीजन में भी बहुत फेवरेबल चेंजेस आप इजीली एडॉप्ट कर लेने वाले यहाँ पर रहेंगे। डिसीजन में चेंजेस, अपनी योजनाओं को एक अलग ही तरीके से अप्लाइज करना, तो इस प्रकार का फ्लेक्सिबल नेचर आपका यहाँ पर इंडिकेट होता है। और जो पाम के विषय में चर्चा करें तो शुक्र आपका यहाँ पर ज़्यादा उभरा हुआ है। जब शुक्र ज़्यादा उभरा हुआ हो तो खर्चे सर्वप्रथम जीवन में खूब रहते हैं, खासकर लग्जरीज, सुख सुविधा, साज सजावट, अच्छी स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग, इन सब के ऊपर और फैमिली के ऊपर। अब यहाँ पर एक एक पर्वत कर सभी पर्वत रेखाओं के बारे में आपको अवगत कराता हूँ। तो गुरु पर्वत आपका थोड़ा कम स्पेस यहाँ ले रहा है। जब गुरु पर्वत कम स्पेस ले रहा हो और इस प्रकार से दबा हुआ भी हो तो कहीं ना कहीं उस प्रकार का पारिवारिक सुख नहीं मिल पाता, एक प्रकार का अनसेटिस्फेक्शन, अनस्टेबिलिटी देखने को मिलती है। अदरवाइज देखा जाए तो mind line से एक रेखा जा रही है जिसके कारण आप एम्बिशियस रहेंगे लाइफ में, बहुत ज़्यादा महत्वाकांक्षी, और साथ ही साथ हमेशा कुछ ना कुछ नॉलेज गेन करते रहना, सीखते रहना, ये सबसे पहला प्रोस्पेक्ट आपकी लाइफ का रहेगा। आड़ी रेखा यहाँ पर धार्मिकता को बताती है, एक प्रकार के दयालुपन को बताती है। तो धर्म, कर्म, दान, पुण्य, इन सब के कार्यों में भी आपकी रुचि दिन प्रतिदिन बढ़ते जाएगी। और जो इस प्रकार के योग यहाँ पर बनते हैं तो बहुत ज़्यादा डोनेशन करने के साथ साथ लाइफ में एक प्रकार का इज्जत, प्रतिष्ठा, मान सम्मान आपको अच्छा हासिल होने वाला रहेगा। अब शनि पर्वत चर्चा करें तो शनि पर्वत अच्छा है आपका, लेकिन शनि पर कोई भी रेखा प्रॉपरली नहीं पहुँच रही है। एक दो हल्की रेखा जरूर है यहाँ पे, लेकिन प्रॉपरली कोई रेखा नहीं है, तो कहीं ना कहीं आपको उस प्रकार का सेटिस्फेक्शन लाइफ में नहीं मिल पाएगा। उसके लिए आपको सैटर्न के रेमेडीज करना ज़रूरी है यहाँ पे। अदरवाइज fate line के विषय में आपकी यहाँ पर चर्चा करें तो fate line आपकी बहुत अच्छी यहाँ पर शुक्र से निकली हुई है, तो बहुत अच्छे घर परिवार में जन्म हुआ है जिसमें हर प्रकार की सुख सुविधा बचपन से ही आपको मिली हुई है। और यहाँ पर ये mind line पर आकर के रुकी है और उसके बाद से एक अनदर लाइन यहाँ से निकलते हुए चल रही है, लेकिन ये भी हृदय रेखा के पहले ही थोड़ा सा कमज़ोर होते हुए रुकते हुए देखने को मिल रही है। तो ये जो इस प्रकार का fate line बनता है जिसके कारण व्यक्ति को अप्रोक्स फोर्टी एट फिफ्टी के बाद से थोड़ा सा कहीं ना कहीं लॉसेस जो हैं या रुकावटें बहुत ज़्यादा यहाँ पर देखते हुए देखने को मिल रही हैं, यानी जो जो आपके कार्य रहेंगे वो आसानी से नहीं बनेंगे, उसके लिए आपको थोड़ा ज़्यादा मेहनत व जूझना पड़ेगा। तो शनि के उपाय करना ज़रूरी है। सूर्य पर चर्चा करें तो सूर्य पर जब इस प्रकार का we symbol बनते हुए आगे रेखा निकले तो कहीं ना कहीं दो नाव पर दो नाव पर पार, तो इस कारण से कहीं ना कहीं दो नाव पर पाँव रख कर चलने वाला योग थोड़ा बनता है, यानी एक ही साथ दो प्रोफेशन करियर अडॉप्ट करना, दोनों पे ध्यान देना। लेकिन सही चीज़ इसमें यह है कि ये रेखा आगे चल करके सीधी हो गई है, तो जो एक प्रकार का जो सक्सेस यश जो कहते हैं वो आपको ज़रूर मिलेगा। फिफ्टी क्रॉस एज के बाद जो है ये इसके योग बहुत यहाँ पर ब्राइट है। एक हल्की सी रेखा भी बुध की ओर जा रही है, तो कहीं ना कहीं प्रॉपर्टी गेनिंग के चांसेस भी आपको बहुत ब्राइट है यहाँ पे। और मरकरी माउंट के विषय में चर्चा करें तो एक से अत्यधिक रेखा बहुत अच्छे बिजनेस लक को क्रिएट करती है। तो बिजनेस लक कुछ इस प्रकार से रहेगा कि लोगों को समझने की कला, अपने ओर आकर्षित कर लेने की कला आप, आपके अंदर अच्छी रहेगी और किसी को बहुत अच्छा हील आप हील कर सकते हैं, अपने बातों से मोटिवेट कर सकते हैं, प्रभावित कर सकते हैं, उसकी क्वालिटीज़ यहाँ पे है। तो लोग बंधे रहेंगे, बिजनेस लक है ये, जिसके कारण व्यापार में प्रोग्रेस के चांसेस बढ़ जाते हैं। अब यहाँ से इस प्रकार से जो रेखा निकल रही है सीधे गुरु से कनेक्टेड हो गई, तो बहुत ज़्यादा लॉयल, ईमानदार, इमोशनल नेचर ये सब आपके अंदर रहेगा, बहुत ज़्यादा केयरिंग पर्सनैलिटीज़, अपने तरफ से हंड्रेड परसेंट हमेशा देना सबको। और यहाँ पर जो इस प्रकार की रेखा जा रही है जिसके कारण विष्णु सिंबल बन रहा है, तो थोड़ी कहीं ना कहीं स्टार्टिंग लाइफ में ट्रबल ज़्यादा रहती है, लेकिन जैसे जैसे उम्र बढ़ता है सक्सेस बढ़ती जाती है, ट्रबल कम होता जाता है। किसी गलत सोर्स से अर्निंग करना सही साबित नहीं होगा। और mind line के विषय में चर्चा करें तो mind line आपका अच्छा यहाँ पर स्ट्रांग है, क्योंकि mind line जो है आपकी बिल्कुल स्ट्रेट है। जब स्ट्रेट mind line हो तो व्यक्ति बहुत ज़्यादा लॉजिकल होता है, स्ट्रेट फॉरवर्ड आप जैसे लोग ज़्यादातर देखने को मिलते हैं। पेशेंस लेवल भी अच्छा रहता है, चीज़ों को समझने की काबिलियत, एक प्रकार का जो ग्रेस्पिंग पावर है वो भी अच्छा होता है, और पुराने से पुरानी एवं छोटी से छोटी बात भी याद रखने में सक्षम होते हैं। तो यही रीज़न है कि कभी भी किसी भी परिस्थिति से हार नहीं मानते और हर परिस्थिति से लड़ने की एवं निकल जाने की काबिलियत आपके अंदर रहेगी। तो अच्छी मेंटेलिटी के कारण लाइफ में सक्सेस तो हंड्रेड परसेंट आपको रहेगा यहाँ पे। और life line के विषय में चर्चा करें तो life line यहाँ पर आपका स्टार्टिंग में थोड़ा सा प्रोमिनेंट नहीं है, लेकिन जब प्रोग्रेस लाइन यहाँ पर निकली हुई है उसके बाद से life line का फ्लो यहाँ पर कंपेरेटिवली बहुत अच्छा हो रहा है। और life line के पैरेलल में ये जो लाइन चल रही है ये गार्जियन एंजल लाइन है। ये गार्जियन एंजल लाइन का किरदार कुछ इस प्रकार से रहता है कि जीवन में जितनी भी तकलीफें हैं उसका निवारण ये गार्जियन एंजल लाइन ही है, क्योंकि जब जब आप किसी तकलीफ, मुसीबत या परेशानी में रहेंगे आपको किसी न किसी व्यक्ति के द्वारा सहयोग मिल जाएगा, जिसके कारण आप उन, उन परेशानियों से आसानी से निकल जाने वाले रहेंगे। तो ये बात तो आपको एक्सेप्ट करनी ही पड़ेगी कि लाइफ में आपके दूसरों का सहयोग व किरदार अच्छा खासा रहा है। और मंगल रेखा भी हाथ में चल रही है तो प्रॉपर्टी गेनिंग के चांसेस बहुत ब्राइट है। आप जैसे लोगों का खासकर यहाँ पर रियल इस्टेट में बहुत ज़्यादा प्रोग्रेस, सक्सेस मिलने के चांसेस यहाँ पर बढ़ जाते हैं, क्योंकि मंगल जो है भूमि का कारक होता है, तो भूमि के योग बहुत ज़्यादा ब्राइट होते हैं यानी प्रॉपर्टी के। और शुक्र पर यहाँ आड़ी रेखा होना शुभ है, क्योंकि लग्जरी, सुख सुविधा, एक से ज़्यादा घर, गाड़ी, बंगला, इन सबको बताता है। और शुक्र भी यहाँ पर अच्छा है। सही चीज़ यही कि ज़्यादा आड़ी रेखा यहाँ नहीं है, तो ज़्यादा चिंतात्मक गतिविधि आपके अंदर नहीं रहेगी। और थोड़ी सी कामुकता तब भी आप जैसे लोगों में ज़्यादा देखने को मिलती है। और एक प्रकार का एडिक्शन या किसी चीज़ का लत लगना या एक प्रकार का शौकीन किस्म का नेचर भी होता है। तो यहाँ पर इस प्रकार की रेखा निकलने के कारण फैमिली सपोर्ट, फैमिली बैकग्राउंड अच्छा रहता है और आपका भी ध्यान जो है फैमिली की ओर ज़्यादा रहेगा। लेकिन यहाँ से जो इस प्रकार की रेखा निकली है जो चंद्र पर झुक गई है, जिसके कारण कहीं ना कहीं ये विया लाइसा विया इसे हम कहते हैं, जिसके कारण व्यक्ति किसी न किसी चीज़ का एडिक्टेड पाया जाता है। तो अगर आप किसी चीज़ के एडिक्टेड हैं तो छुटकारा पा लीजिए, वरना नुकसान बहुत होगा। और अगर नहीं है तो बचे रहिए, लेकिन कंपेरेटिवली ये एडिक्शन को और पेट से रिलेटेड तकलीफ परेशानी मन में विचलन को, इन सबको यहाँ पर ये बताता है। केतु माउंट आपका यहाँ पर बहुत शुभ है, लेकिन ये हाफ फिश सिंबल यहाँ पर बन रहा है, तब भी सडनली गेन वेल्थ सक्सेस का ये सिंबल होता है। तो केतु को खुश करने के लिए धार्मिक क्रियाकलाप अगर व्यक्ति ज़्यादा करे तो केतु अच्छे परिणाम यहाँ पर अचानक से देते हुए देखने को मिलता है। तो इसके कारण ही कहीं ना कहीं सक्सेस शेयर मार्केट में आपको मिलने वाला रहेगा। और चंद्र की चर्चा करें तो चंद्र माउंट आपका ठीक है, लेकिन यहाँ पर जो इस प्रकार का रेखा यहाँ पर जागृत हो गया है और एक से ज़्यादा रेखा भी यहाँ से निकल रही है, तो कहीं ना कहीं एंजाइटी की प्रॉब्लम रहेगी, यानी घबराहट, ज़्यादा चिंतन करना और अपने बातों को कहीं ना कहीं व्यक्त भी प्रॉपरली नहीं कर पाना, अपने अंदर ही रखना, इन सब की योग भी आप जैसे लोगों में थोड़े ज़्यादा बनते हैं। ध्यान बहुत जल्दी भटकता है, तो थोड़े इसके भी उपाय करने के कारण मन की शांति मिलेगी। और यहाँ पर आपके जो ये रेखा निकली हुई है ये बिजनेस लक लाइन है, क्योंकि ये मरकरी रेखा है और इसके कारण हेल्थ इंप्रूवमेंट होते हैं व्यक्ति का, बिजनेस में बहुत बेहतरीन प्रोग्रेस मिलने वाला होता है। अब आपके हाथ में जो पैसा नहीं रुक पा रहा है उसका रीज़न यही है कि fate line ज़रूर चल रही है, लेकिन ये भी आगे चल करके इतनी प्रोमिनेंट नहीं है, लेकिन कंटिन्यूस है। और यहाँ पर ये जो मरकरी लाइन है, लेकिन एक प्रकार का गैप ये देख पा रहे हैं आप, ये मेंटेन हो गया है, तो ये लीकेज को इंडिकेट करता है, जिसके कारण धन तो खूब आएगा आपके पास, लेकिन कहाँ चल जाएगा ये पता नहीं रहेगा आपको, पैसा रुकने वाला ही नहीं रहेगा। तो सबसे बेस्ट यही है कि पैसे को इन्वेस्ट कर दें शेयर मार्केट के अलावा, जैसे मंगल रेखा है हाथ में, तो उससे रिलेटेड किसी चीज़ में अगर इन्वेस्टमेंट करें, बहुत प्रोग्रेस आपको सक्सेस, वो पैसा का जो है सदुपयोग हो पाएगा। अदरवाइज पैसा अगर बैंक बैलेंस या जेब में है तो वो किसी न किसी बहाने से आपके हाथ से रिस जाएगा या चल जाएगा। तो ये थी कुछ महत्वपूर्ण बातें आपके हाथ से रिलेटेड। आशा करता हूँ सभी प्रश्नों का उत्तर मिल गया हो। कोई और अगर रहेगा हो तो ज़रूर पूछें। तब तक आपका बहुत बहुत।